Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की EVs book chapter 12 need of clothes. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आपका चैप्टर है need of clothes, यानी कि कपड़े की आवश्यकता। तो हम इसे पढ़ेंगे। तो बच्चों कपड़े हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हैं। तो चलिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें देखिए, we need clothes to cover our body. तो हम लोगों को कपड़े की ज़रूरत पड़ती है बॉडी को कवर करने के लिए, यानी कि ढकने के लिए हमें कपड़े की ज़रूरत पड़ती है। We need clothes to protect our body from dirt, heat, cold and rain. तो हम लोगों को कपड़े जो है वो प्रोटेक्ट करते हैं, हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं। कपड़े किससे किससे बचाते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं? डर्ट से, हीट से, कोल्ड एंड रेन से। ये सारे चीज़ों से हमें कपड़े बचाते हैं। We need clothes to look nice. तो हम लोग कपड़ों में बहुत अच्छे दिखते हैं। Cotton clothes are good in summer, they keep us cool. तो कॉटन क्लॉथ्स जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं समर के लिए। समर के महीने में हम लोग क्या करते हैं, कॉटन क्लॉथ्स पहनते हैं, वे हमें कूल रखते हैं यानी कि ठंडा रखते हैं। इसके बाद woollen clothes are good in winter, they keep us warm. तो वुलन क्लॉथ्स जो होते हैं वो विंटर के लिए अच्छे होते हैं, जो कि हमें गर्म रखते हैं। अब है यूनिफॉर्म। तो अब देखिए यूनिफॉर्म के बारे में पढ़ेंगे। तो यूनिफॉर्म में देखिए, students of the same school wear the same kind of clothes, this is called uniform. तो देखिए स्कूल में जो स्टूडेंट होते हैं जो वो सारे एक जैसे सेम सेम जो है क्लॉथ्स पहनते हैं। तो एक जैसे क्लॉथ्स पहनते हैं तो इस उसे ही हम यूनिफॉर्म कहते हैं। Different schools have different uniforms. तो डिफरेंट स्कूल्स में अगर आप जाते हैं तो आप वहाँ देखेंगे कि डिफरेंट टाइप के यूनिफॉर्म होते हैं। तो इसीलिए अलग-अलग स्कूल में अलग-अलग टाइप के यूनिफॉर्म होते हैं। Soldiers, policeman, postman, nurses and many others have their uniforms too. तो देखिए सोल्जर्स जो सैनिक होते हैं, पुलिस में होते हैं, पोस्टमैन, नर्सेस और बहुत सारे होते हैं जो अलग-अलग जॉब करते हैं, सर्विस में होते हैं, तो उनके भी अलग-अलग यूनिफॉर्म होते हैं।
तो ये देखिए जैसे कि आप ये पिक्चर में देख पा रहे हैं, तो इसमें देखिए जैसे कि ये है तो स्टूडेंट है तो स्टूडेंट के जैसा ऐसा यूनिफॉर्म होगा, ये सोल्जर है तो ऐसा यूनिफॉर्म होगा, ये पुलिसमैन है तो ऐसा यूनिफॉर्म होगा, ये नर्स है तो ऐसा यूनिफॉर्म हो, होगा इसका भी। तो इस तरह के सारे के अलग अलग यूनिफॉर्म होते हैं। अब है यहाँ पे कपड़े, क्लॉथ्स। तो क्लॉथ्स में देखिए किस किस टाइप के कपड़े होते हैं जो कि हम पहनते हैं, रोज़ यूज़ करते हैं। तो इसमें देखिए जैसे हो गया शर्ट, शॉर्ट्स, वेस्ट, ट्राउज़र्स। इसके बाद है स्कर्ट, स्वेटर, कोट, रेनकोट। उसके बाद आता है सॉक्स, कैप, टाई, मफलर। तो ये सारे जो है क्लॉथ्स हैं जो कि हम लोग रोज़ाना इसे यूज़ करते हैं। तो ये जो है ना जैसे गर्म कपड़े हैं तो ये गर्म कपड़े हम जो है ठंड के मौसम में विंटर में पहनते हैं, तो ये सारे हम यूज़ करते हैं। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम एक्सरसाइज कर लेते हैं। तो इसमें देखिए क्या है, आंसर द क्वेश्चंस। तो आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। तो फर्स्ट में क्या है कि what special clothes do we need on a rainy day. तो देखिए हम लोगों को रेनी डे में कौन सा ऐसा क्लॉथ्स है जो कि स्पेशल है, जिसकी ज़रूरत पड़ती है हमें रेनी डे में, कौन सा ऐसा स्पेशल कपड़ा है जिसे हम रेनी डे में पहनते हैं। तो क्या हो जाएगा, रेनकोट। अब है कि name two clothes you wear during winter. अब देखिए टू ऐसे क्लॉथ्स के नाम बताना है जो कि हम विंटर के दौरान पहनते हैं। तो कौन सा हो जाएगा, स्वेटर, मफलर। और भी जो है ये दोनों हो जाएगा। और भी बहुत सारी चीज़ पहनते हैं हम विंटर में, लेकिन यहाँ पे दो ही लिखना है तो दो लिख देंगे इस तरह से। अब है कि name two grown up people who wear uniforms. तो आपको देखिए दो ऐसे बड़े लोगों का नाम बताना है जो कि यूनिफॉर्म पहनते हैं। तो क्या हो जाएगा, सोल्जर और उसके बाद पुलिसमैन। ठीक है, तो दो का ही लिखना है तो लिख देंगे इस तरह से। उसके बाद है what colour are your shorts skirt of your school uniform. तो देखिए आपके स्कूल के यूनिफॉर्म मतलब कि यूनिफॉर्म में आपके शॉर्ट या स्कर्ट का जो है ना कौन सा कलर है ये पूछा जा रहा है। तो लाइट ब्लू, ठीक है। तो आपका अगर कोई दूसरा कलर का आपका अगर आपका यूनिफॉर्म है तो आप वो लिख सकते हैं। शॉर्ट या स्कर्ट का इसमें कलर पूछा जा रहा है, ठीक है, इस तरह से आप लिख देंगे। और उसके बाद है यहाँ पे कि arrange the letters in proper order to form the names of आर्टिकल्स ऑफ क्लॉथ्स। तो अब यहाँ पे देखिए कि आपको यहाँ प्रॉपर ऑर्डर में लिखना है, यानी कि यहाँ पे अरेंज करके लिखना है या उल्टा पुल्टा करके दिया गया है लेटर्स, तो आपको अरेंज करके ठीक से लिखना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो है ना कैसे उल्टा पुल्टा दिया गया है, तो अब हम इसे अरेंज करके लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वेस्ट। उसके बाद ये वाला है तो कोट, उसके बाद ये वाला तो टाई, ये वाला क्या हो जाएगा, शर्ट। तो इस तरह से सारे को लिख लेंगे। उसके बाद है अब एक्टिविटी। तो एक्टिविटी देखिए, एक्टिविटी में क्या है कि collect the following, paste them in your scrap book and label them. तो अब यहाँ पे देखिए कलेक्ट करना है यहाँ पे आपको, और यहाँ जो है ना जो स्क्रैप बुक में आपको पेस्ट करना है। तो नीचे जो दिया गया है यहाँ पे देखिए जैसे कि है कि सिल्क एम्ब्रॉयडरी थ्रेड, जो सिल्क के जो थ्रेड होते हैं वो आपको कलेक्ट करना है और उसे आपको स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है। उसके बाद है नाइटिंग ऊल, जो बुनाई के जो ऊल होते हैं जिससे हम स्वेटर बनाते हैं वो वाला जो ऊल होता है उसे आपको कलेक्ट करना है, उसके उसे भी पेस्ट करना है स्क्रैप बुक में। उसके बाद है thread to tie up parcels twine. तो अब देखिए थ्रेड जो होता है, जो पार्सल बांधने वाला जो धागा होता है उसे आपको कलेक्ट करना है और उसे भी पेस्ट करना है। फिर है thread from a jute bag. तो जूट बैग जो होता है वो वाला धागा आपको लेना है और उसे भी आपको पेस्ट करना है। ए टैग, तो ये धागा हो गया। तो जो भी है ये सारे चीज़ आपको कलेक्ट करने हैं और आपको ये स्क्रैप बुक में आपको पेस्ट करना है। तो ये एक्टिविटी है, तो ये आपको खुद करना पड़ेगा, तो ये आप कर लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पे कि cut squares from cotton, silk, woollen and nylon cloth and paste them in your scrap book. तो इसे भी आपको उसी तरह से जैसे इसे आपको कलेक्ट करना है और स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है, ठीक उसी तरह से इसे भी बनाना है। तो इसमें आपको क्या करना है, कॉटन, कॉटन के जो कपड़े हैं कॉटन, उसका आपको स्क्वायर शेप का जो है आपको कट करना है और उसे पेस्ट करना है। और सिल्क के कपड़े देखिएगा, सिल्क के जो क्लॉथ हैं वो आप ले लीजिएगा और उसे स्क्वायर शेप में इस तरह से आप उसे कट कीजिएगा और उसे पेस्ट कीजिएगा। और वुलन क्लॉथ इसे भी लीजिएगा, उसे भी इसी तरह से आपको कट करना है और पेस्ट करना है। फिर नायलॉन क्लॉथ हो गया, तो ये सारे को इसी तरह से आपको स्क्वायर शेप में कट करना है और आपको स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है। तो ये एक्टिविटी है, ये आपको करने में बहुत मज़ा आएगा, तो ये आप खुद कीजिएगा। तो आपका ये जो चैप्टर है बच्चों वो कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा, पढ़ने में मज़ा आया या नहीं, मुझे ज़रूर बताइए कैसा लगा आपको पढ़ने में। और अगर अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको समझने में कहीं भी प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.